हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel Arup Kumar Giri. तो देखिए दोस्तों, जितने भी रेलवे ग्रुप डी के एस्पिरेंट्स हैं, आप लोग के लिए आज का इस वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बिल्कुल आपके रिजल्ट के रिगार्डिंग, जो लोग काफ़ी दिनों से यहाँ पे अपने रेलवे ग्रुप डी के टीयर वन के रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, आपके रिजल्ट के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स लेकर आ चुका हूँ आज के इस वीडियो में। इसलिए वीडियो कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहाँ पर शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जितने भी रेलवे ग्रुप डी के कैंडिडेट्स हैं, जो लोग काफ़ी दिनों से अपने रेलवे ग्रुप डी के टीयर वन के रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, आप लोगों को पता है, जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आप लोगों को जानकारी दी थी कि आपका जो रेलवे ग्रुप डी के टीयर वन का रिजल्ट जो है ये फर्स्ट वीक के अंदर जो है जारी कर दिया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट में। और साथ ही साथ मैंने आप लोग को ये भी जानकारी दे दी थी कि आपका जो पीईटी एग्जाम है वो आपका तीन जनवरी से यहाँ पर स्टार्ट करवा दिया जाएगा, ठीक है। और ऑफिशियल मैंने नोटिस भी आपको शो कर दिया था कि तीन जनवरी से कहाँ पे स्टार्ट होने वाला है, बाकी अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में और अलग अलग जो ग्राउंड्स वगैरह है, रिस्पेक्टिव ग्राउंड्स है, उसके बारे में मैंने आपको बताया था कि कैसे आप लोग को ये पता करना है कि आपका जो पीईटी है कब से स्टार्ट होने वाला है, क्या करना है, कंप्लीट जानकारी मैंने दिया था। तो कल एक नोटिस यहाँ पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा था रेलवे ग्रुप डी के रिजल्ट के रिगार्डिंग, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आप लोग को देना चाहता हूँ यहाँ पर। तो चलिए पहले नोटिस आप लोग को शो कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये जो नोटिस है काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा था आपके रेलवे ग्रुप डी के रिजल्ट के रिगार्डिंग। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, government of India, ministry of railways, railway recruitment board, C E N number R R C one slash two thousand nineteen level one post. ये बिल्कुल आपका रेलवे ग्रुप डी के नोटिस का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन नंबर है वो यहाँ पर दिया हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पर देखिए दिया हुआ है declaration of result for physical efficiency test P E T, ठीक है। अब देखिए इन्होंने यहाँ पर क्या लिखा है, the list of candidates shortlisted for PET based on their performance in the computer based test conducted during the period of seventeenth of August 2022 to eleventh of October 2022, यानी कि 17 अगस्त से लेकर 11 अक्टूबर तक जो है आपका टीयर वन का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था। Is scheduled to be declared after 15 hours on seventh of December 2022, यानी कि यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि आपका जो रिजल्ट है 7 दिसंबर को जारी किया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट में दोपहर के 3 बजे के बाद, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने दिया है candidates can view their percentile marks and shortlisting status for PET logging in through the link provided on the official website of RRBs, duly entering their registration number and date of uh, birth in XYZ format. तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये जो नोटिस काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा था, जिसमें यहाँ पर डिटेल्स दिया हुआ और साथ ही साथ ये बताया गया है कि आपका जो टीयर वन का रिजल्ट है वो सात तारीख को दोपहर में तीन बजे के बाद जो है आप लोग अपना ऑफिशियल वेबसाइट में, रेस्पेक्टिव ऑफिशियल वेबसाइट में, मतलब जिस जोन के लिए आप लोगों ने अप्लाई किया था वहाँ पर जाकर आप लोग अपना रिजल्ट चेक कर सकते हो, ठीक है। तो इस ये जो नोटिस काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा था कल दोस्तों, काफ़ी कैंडिडेट्स ने मुझे भेजा है कि सर ये नोटिस काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है, तो आप बता सकते हैं कि ये ऑफिशियल है या फिर ये कोई फेक नोटिस है जो जिसे वायरल किया जा रहा है। तो देखिए दोस्तों, हमेशा की तरह ये एक फेक नोटिस है। मैंने सारा ऑफिशियल वेबसाइट, जितने जोनल ऑफिशियल वेबसाइट है सत्रह या अठारह मैं आप लोग बता देता हूँ, ठीक है, उन सभी वेबसाइट्स को मैंने चेक किया, कहीं भी ये नोटिस जो है जारी नहीं किया गया है किसी भी ऑफिशियल हैंडल से, ठीक है। तो जाहिर सी बात है दोस्तों, ये एक फेक नोटिस है। और रेलवे ने कहा है कि कोई भी अपडेट आती है, मैंने भी उस दिन जब कॉल करके पता किया था तो उन्होंने कहा था कि आप लोग वेबसाइट को फॉलो करते रहिए, विद इन वन वीक जो है आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, ठीक है।
तो जैसा कि मैंने आप लोगों को भी अपने वीडियोस के माध्यम से हमेशा बताया कि कोई भी ऑफिशियल नोटिस आएगी तो ऑफिशियल वेबसाइट में ही अपलोड की जाएगी, डायरेक्ट किसी के थ्रू नहीं शेयर की जाएगी, ठीक है। तो ये एक फेक नोटिस है, जाहिर सी बात है हमेशा की तरह ऐसे काफ़ी फेक नोटिस है जो अपलोड किए जाते हैं, शेयर किए जाते हैं कैंडिडेट्स के थ्रू, ठीक है। तो जिसके बारे में मैंने जानकारी आप लोग पहले से देते आया हूँ कि इस सब पे आप लोग बिलीव नहीं करना, आप लोगों को सिर्फ ऑफिशियल हैंडल फॉलो करना है। साथ ही साथ मैं अपने चैनल के माध्यम से भी आप लोगों को इन्फॉर्म करते रहता हूँ, ठीक है। तो ये एक फेक नोटिस है, बट हाँ इसका मतलब ये नहीं कि आपका रिजल्ट नहीं आएगा। जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में भी आप लोगों को बताया था कि आपका जो रिजल्ट है विद इन वन वीक यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट में, तो जाहिर सी बात है बिल्कुल आपका विद इन वन वीक आपका रिजल्ट आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो उम्मीद है ये चीज़ क्लियर हो गया होगा, सारी डिटेल्स मैंने आप लोगों को यहाँ पर अच्छे से समझा दी होंगी। इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट रहेगी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखिए दोस्तों, ताकि रिजल्ट के रिगार्डिंग जैसे ही कोई अपडेट आती है, इन्फॉर्मेशन आती है, मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।